Hello guys, welcome back again to your own YouTube channel तो आज का आपका आइल्स का exam हो चुका है तो आईए देखते हैं कि आपको कौन से question exam में आए Once again आपको exam में writing task 1 और task 2 दोनों मेरी writing book में सही देखने को मिला साथ ही reading passage 1 भी आपको मेरी reading वाली book में सही आया है So let's see कि आपको कौन से topics exam के अंदर आए हैं आज के Listening easy थी, जारा मुश्किल नहीं थी Part 3 जो था वो plastics के उपर था बाकी दोनों के titles याद नहीं थे आपको part 2 में map आया जैसे मैंने आपको बताया था So this को भी part 1 and 4 के title याद हो Please आप comments में जरूर लिखियेगा ताकि हम चेक करें कि past exam में से कोई listening repeat तो नहीं हुई Writing task 1 आपको line chart था Task 2 discusses given opinion Old people के उपर था और दोनों ही आपको मेरी book में से देखने को मिले हैं 38th number पे task 2 भी था और 38th number पे ही task 1 भी था So ये थे आपके task 1 and task 2 exactly same question मेरी book में था और मैं आपको हर वीडियो में यही बोलता हूँ कि यह जो books मैंने बना रखी है इसमें से exam आपके repeat होंगे और अगर repeat होगा तो दोनों task 1 and 2 आपके साथ में ही repeat होंगे पहले भी exams में repeat हुए हैं और आगे भी होंगे और अभी आपको मैं reading passage 1 का नाम भी बताऊंगा तो यह थे आपके task 1 and task 2 reading passage 1 it was about food supply passage 2 टेलिविजन की invention के उपर था and third passage was वेल्स कल्चर तो आपका passage 1 repeat हुआ है passage 1 में आपको दिखा देता हूँ ensuring our future food supply यह मेरी आपको PDF में देखने को मिल जाएगा true false not given के questions आपके यह है और साथ ही आपकी blanks थी completion of notes थे आपके and उनके answers मैं यहाँ आपके साथ share कर रहा हूँ इनको आप check कर लीजेगा कि क्या यही same answers आपने लगाए है और फिर आपके according to different answers exam के अंदर इनको आप check कर यह जैसे मैंने आपको हर वीडियो में बताया है यह जो मेरे पास material है past exam के जो मैंने बना रखे है writing task 1 and 2 की book अलग है मैंने mock test बना रखे हैं जिसमें आपके task 1 and task 2 साथ में हैं आपके और exam में दुनों साथ में repeat होंगे आपके आने वाले exams के अंदर task 1 passage 1, 2, 3 की अलग books है मेरे पास जिसको भी यह material चाहिए आप मेरे से buy कर सकते हैं यहां पर मैंने contact details आपको दे रखी हैं इस पर मुझे message करिएगा आप यह सारी books आपको मिल जाएंगी अगर आपने buy करनी हुई तो मुझे बता दीजेगा GT exam की बात करें तो task 2, it was about positive negative development की जो parents है वो बच्चे को घर छोड़ जाते हैं कहां पर जाते हुए exact statement आप बता दीजेगा task 1, formal letter I इसकी भी statement आप mention कर देना मेरे साथ और जल्दी मैं live आँगा इसी channel के ओपर हम live discussion करेंगे answers की reading and listening जोनों की around 6.30 मैं live आजाऊंगा आपके लिए so make sure कि आप channel को subscribe करें और जिसको भी online coaching चाहिए अगर आपके bands को नहीं आ रहे हैं तो आप मेरे online batch को join कर सकते हैं यहाँ पे मैंने आपने Instagram का link आपको दे रखा है आप results देखें मेरे students के 8.5, 8 bands और यहाँ पे जो मैंने आपको भी screenshot शेयर किया था वो मेरे ही student का है Dr. Ritu इन्होंने मेरे से coaching ली है और मैंने सारे topics इनको समझा रखे थे आज के exam में जो आया है so उनका exam बहुत अच्छा गया she was quite happy और अभी आपको live में भी यह दिखेंगी so हम answers की discussion करेंगे आपके साथ make sure कि आप मेरी listening वाले channel को भी subscribe करें listening for IELTS इसका link भी description में दिया हुआ है यहाँ से listening repeat होती रहती है exam में पहले भी आच होती है आगे भी आएंगी पहले से बतारूँ preparation करनी है यहीं से करें जो भी आपको PDF चाहिए e-books चाहिए writing task 1 and 2 reading and listening आप मेरे से ले सकते है so thank you guys I'll see you very soon in the live session make sure to subscribe and hit the bell icon